नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 16 नवंबर 2020 कैसा जाने वाला है। चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, आजकल आपको अगर किसी पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर सिचुएशन को लेकर आप स्ट्रेस में हैं तो वो सिचुएशन आपको थोड़ा सा आज के दिन और ज़्यादा टेंशन में डाल सकती है। तो सोच के समझ के चीज़ों को आगे लेके जाने की ज़रूरत है। जल्दबाजी में कोई भी ऐसा फैसला मत करिए जो आपके लिए स्ट्रेस और एक्यूमुलेट कर सकता है। तो आज के दिन प्रोफेशनली एंड पर्सनली दोनों तरफ संतुलन बनाते हुए धीरे धीरे सिचुएशन से बाहर निकलने की कोशिश करनी चाहिए। साथ ही साथ लिखा पढ़त करते समय आपको सारे तथ्यों को आज कल आज के दिन में अगर आप साइन करना चाहते हैं तो सोच समझकर आपको कॉन्ट्रैक्ट में या अग्रीमेंट में एंटर होने की ज़रूरत है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं दूर होती हुई नजर आएंगी। मन आपका शांत रहेगा। कहीं ना कहीं लंबे समय से अगर कोई पारिवारिक तनाव चल रहा था तो वो भी अब कहीं ना कहीं एक सुलझता हुआ नजर आएगा। एक नए दौर में अग्रसर आप अपने आप को होते हुए देखेंगे। पारिवारिक स्ट्रेस जहां पर कम हुआ वहां पर आप आर्थिक उन्नति कैसे और इम्प्रूवमेंट के दायरे में आए उस पर आप सोच सकते हैं। कहीं ना कहीं मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज भी आपके लिए तैयार होते हुए नजर आएंगे। सो कुल मिला के एक काफ़ी बेहतरीन फेज़ है जो आपके लिए और स्थिरता का सबब बन सकता है। आज के दिन अपने परिवार पर भी ध्यान देने की आपको ज़रूरत है। संबंधों में प्रगाढ़ता भी आते हुए आज के दिन आपको देखने को मिल सकती है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज के दिन आपको इंट्रोस्पेक्ट करने की ज़रूरत है कि जीवन में किस दिशा की तरफ आप जा रहे हैं, कौन सी वस्तु, कौन सी परिस्थिति, कौन सी सिचुएशन आपके लिए सही है, किस तरफ क्या अग्रसर होकर आगे बढ़ना चाहिए। मन को शांत रखिए। साथ ही साथ आज के दिन स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपको सता सकती हैं, तो स्वास्थ्य के प्रति आपको थोड़ा सा ज़्यादा या मैं कहूँ विशेषता आपको आज के दिन ध्यान देने की ज़रूरत है। डाइट आप कॉन्शियसली लीजिए और कहीं ना कहीं अगर आपको लगता है कि हल्का सा छोटा मोटा फीवर आ रहा है तो उसको लाइटली ना लें, डॉक्टरी परामर्श लेने की ज़रूरत है आपको। आपका स्ट्रेस दूर हो जाए इसलिए अपने आप को आज के दिन आप ऑक्यूपाइड रख सकते हैं। कहीं ना कहीं से आपको एक्सटर्नल हेल्प भी मिलती हुई नजर आएगी जो आपके स्ट्रेस को साझा कर सकती है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आपका स्वास्थ्य अच्छा, मन अच्छा, परिस्थितियां अच्छी, लोग आपके काम की तारीफ करते हुए नजर आएंगे। कुल मिला के पारिवारिक स्थिरता की तरफ आप दृढ़ता से बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। कहीं ना कहीं अग्रसर भी हैं आप अपने फ्यूचर प्लान्स को लेकर। बहुत क्लैरिटी आपके जीवन में आ चुकी है, स्पष्टता कि आपको किस तरफ जाना है, क्या आपको करना है। सो कुल मिला के आप जगल आउट कर सकते हैं चीज़ों को, या फिर मैं ये कहूँ विकल्पों का चुनाव आप बहुत ही अच्छे तरीके से करना जानते हैं। यही आपकी सबसे प्राथमिकता भी हो सकती है या बहुमूल्य आपकी स्ट्रेंथ भी हो सकती है। इसी तरह से चलते चलिए जिससे कि सिचुएशंस आपके फेवर में आ जाएं।
साथ ही साथ अगर आपको अस्थिरता आपके स्वभाव में देखने को मिल रही है तो आपको सबसे पहले आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कॉज क्या है। हो सकता है कारण कुछ और हो और कहीं किसी और व्यक्ति के ऊपर आप अपना स्ट्रेस निकाल रहे हो, वहाँ पर बैलेंस बनाने की ज़रूरत है। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज के दिन परिस्थितियां आपके फेवर में ऑलरेडी हैं। सामान्यतः दिन जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। लंबे समय से कुछ पेंडिंग अगर आपके आइडियाज़, प्लान्स या कुछ परिस्थितियां चल रही होंगी तो वहां पर आपको कहीं ना कहीं मैटर सुलझता हुआ, नई दिशा दिखती हुई, नया आप कहीं ना कहीं एक दिशा की तरफ, पॉजिटिविटी की तरफ अग्रसर होते हुए नजर आएंगे। सो कुल मिला के पॉजिटिविटी आपको कार्यक्षेत्र में तो देखने को मिल जाएगी। जहां तक आपके खुद के संबंधों का सवाल है, वहां पर आज के दिन आपको कहीं ना कहीं प्रगाढ़ता देखने को मिलेगी। पार्टनर का सपोर्ट बना रहेगा। कहीं ना कहीं आप कुछ नया काम, नई सोच, नई विचारधारा, नया प्रोजेक्ट, कुछ नई जॉब के आपके इंडिकेशंस बनते हुए नजर आएंगे। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, परिस्थितियां आपके लिए ऑलरेडी फेवर में चल रही हैं। मन को और थोड़ा सा मजबूत रखिए। जिस तरफ जिस, जिस दिशा में आप जाना चाहते हैं उस चीज़ को निर्धारित करिए कि जीवन में आपकी प्राथमिकता क्या है। पारिवारिक सपोर्ट बना हुआ है, परिवार की परिस्थिति आपके फेवर में है, लोग आपके काम की तारीफ कर रहे हैं। साथ ही साथ आज के दिन आपको सिचुएशंस भी आपके फेवर में होती हुई नजर आ जाएंगी अगर आप सोच के, समझ के, स्थिरता के साथ चीज़ों को कंट्रोल में लेने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ आज के दिन सिचुएशंस आपके फेवर में ऑलरेडी आ जाएंगी अगर आप आज के दिन आपके द्वारा विकल्पों का चुनाव सोच समझ कर चलते हैं। खास तौर पे रिश्तों में स्थिरता की तरफ अगर आपके कोई भी एफर्ट्स आज के दिन होते हैं तो वो पॉजिटिविटी आपके लिए लेकर आ जाएंगे। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज के दिन आइडेंटिफाई करने की कोशिश आपको करनी चाहिए कि किस तरफ जीवन में आप जा रहे हैं, क्या आपका रुझान है, और अपने जीवन में अपने लाइफस्टाइल को आज के दिन आप इंप्रूव करने के लिए कुछ ना कुछ ठोस कदम उठा सकते हैं। आप चाहें तो एक्सरसाइज या डाइट कंट्रोल, कुछ ना कुछ अगर आप छोटी-छोटी चीज़ें भी अपने जीवन में, नियमित जीवन में लेकर आएंगे, इम्बाइब करेंगे गुड प्रैक्टिसेस, तो आपका लाइफस्टाइल इंप्रूवमेंट टेक्निक्स पे आप काम कर पाएंगे। साथ ही साथ आज के दिन शॉर्ट टर्म ट्रैवलिंग भी इंडिकेटेड है जो आपके स्ट्रेस को साझा करेगी। साथ ही साथ कुछ ना कुछ नया बिजनेस आइडिया भी डेवलप हो सकता है या आपके साथ काम करने के लिए पार्टनरशिप्स ऑफर आपको हो सकती हैं और या आपका कोई निकटतम संबंधी या आपका कोई शुभचिंतक ही आपको ऑफर कर सकता है। उन तथ्यों को आपको पढ़कर, सोच के, समझकर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, पारिवारिक स्थिरता बन चुकी है, मन आपका शांत है, स्वास्थ्य में इंप्रूवमेंट है, बच्चों की तरफ से भी, संतान पक्ष से भी टेंशन आपको नहीं है। कहीं ना कहीं अगर आप रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करने की या आपकी खरीदी हुई प्रॉपर्टी को बेचने की सोच रहे थे तो आज के दिन आपको महत्वपूर्ण कहीं ना कहीं डील मिल सकती है। वो परिस्थिति में और इजाफा कर सकती है, मन आपका शांत रह सकता है। साथ ही साथ आज के दिन कुछ नया एक्सप्लोर कर सकते हैं, ऑप्शंस जो आपकी इनकम को और बढ़ा सकते हैं, और उस पर अगर आप और गहराई से सोचेंगे तो आपके सामने और मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज जनरेट करने के आइडियाज भी आ सकते हैं।
साथ ही साथ पुराने आपके इन्वेस्टमेंट्स आपको आज के दिन प्रॉफिटेबिलिटी भी दिखा सकते हैं, अच्छे रिटर्न्स होने की भी संभावना बनी है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, आज का दिन काफी ज्यादा हेक्टिक हो सकता है बिकॉज आप सारी चीजों को स्ट्रीमलाइन करने की कोशिश कर रहे हैं और स्कैटर्ड थॉट्स आपके दिमाग में आ सकती हैं, रैंडम थॉट्स कि ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी करना है। इन टोटलिटी सारी चीजों को लेकर चलने की आज के दिन जरूरत है। पारिवारिक स्थिरता जहां एक और बनी हुई है, सामाजिक प्रतिष्ठा भी आपके लिए इजाफा होती हुई नजर आ रही है। तो कुल मिला के पॉजिटिविटी आपको सारी चीजों में देखने को मिल रही है। लोग आपके काम की तारीफ भी करते हुए नजर आ रहे हैं। कहीं ना कहीं आपको विशिष्ट अगर मैं देखूं पद या पदवी आपके पारिवारिक सिचुएशन में भी कहीं ना कहीं देखने को मिल जा रही है। तो ये काफ़ी अच्छा आपके लिए मूवमेंट स्टार्ट हुआ है पारिवारिक स्थिरता के संदर्भ में। इसी तरह से चलते चलिए, आपको कहीं ना कहीं और अगर आप इसी कंसिस्टेंसी के साथ चलेंगे तो और स्थिरता देखने को मिल जाएगी। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, आज के दिन जल्दबाजी आपको लिखा पढ़त में नहीं करनी चाहिए। मल्टीपल जो आप रिसोर्सेज जनरेट करने के आप जो ऑप्शंस एक्सप्लोर कर रहे हैं उसमें एक पर्टिकुलरली अगर आपके सामने कोई अच्छी डील आती है, कुछ अच्छा ऑप्शन आता है जिसको आप एक्सप्लोर करना चाहते हैं, वो आपके लिए काफ़ी लाभदायक सिद्ध हो सकता है अगर आप उसको साझा करें किसी व्यक्ति विशेष के साथ, आप उसको उसमें एक्सपर्ट ओपिनियन सामने वाले के भी लें। साथ ही साथ नौकरी पेशा जो लोग हैं उनके लिए कहीं ना कहीं नौकरी चेंज होने के आसार बनते हुए नजर आ रहे हैं। कंट्री से बाहर जाने के भी जो आपके लिए योग बने थे उसमें अगर मल्टीपल अगर मैं देखूं कहीं ना कहीं दो तीन जगह आप जाने की सोच रहे थे, सेटल होने की बिरादर अगर आप सोच रहे थे और उसमें कहीं ऑन होल्ड था सिचुएशंस डॉक्यूमेंटेशन की वजह से, तो वो भी बांध अब हटता हुआ नजर आएगा। तो कुल मिला के पॉजिटिविटी आपको अपनी चीजों में देखने को मिलेगी। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज का दिन प्राथमिकता या प्रायोरिटी अपने स्वास्थ्य के प्रति आपको थोड़ा सा सचेत रहने की जरूरत है। आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना है क्योंकि आपकी जरा सी लापरवाही आपके लिए बड़ी परेशानी का सबब बन सकती है। तो आज के दिन खान पान पे आपको नियंत्रण रखने की ज़रूरत है। साथ ही साथ छोटी सी चीज़ को इग्नोर मत करिए, कहीं ना कहीं आपके लिए बड़ी परेशानी का सबब वो बन सकता है। साथ ही साथ आज के दिन आपके लिए भी ट्रैवलिंग इंडिकेटेड है, वहां पर आपको विशिष्ट सावधानी बरतने की ज़रूरत है। साथ ही साथ परिवार के साथ बिताया गया समय आपके जीवन में चल रहा कोई लंबे समय से स्ट्रेस भी दूर कर सकता है। तो कुल मिला के पारिवारिक स्थिरता आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ संकेत लेकर आ रही है। इसी तरह से चलते चलिए, आपको अपनी चीज़ों में पॉजिटिविटी या कहीं ना कहीं अग्रसर होते हुए आप नजर आएंगे। कुछ ठोस पारिवारिक निर्णय भी आज के दिन आप ले सकते हैं। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए काफ़ी उतार चढ़ाव से संपूर्ण हो सकता है। मन आपका अशांत रह सकता है, पारिवारिक स्थिर स्थिरता आपको हटती हुई सी नजर आ सकती है। अस्थिर मन के साथ आप कहीं ना कहीं एंग्जाइटी और स्ट्रेस के भी शिकार हो सकते हैं। इसलिए आज के दिन उन सभी negative thought patterns, negative situations, negative व्यक्तियों को अपने जीवन से डिटैच करिए, इग्नोर करिए, अवॉइड करिए जो आपके कॉन्फिडेंस लेवल को नीचे लेकर आते हैं। आज के दिन प्राथमिकता अपने स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं पर रखिए, अपने ऊपर ध्यान दीजिए, अपने लिए सोचिए और देखिए जीवन में किस दिशा में आप जा रहे हैं, क्या आपको एफर्ट्स करने चाहिए। स्ट्रेंथ्स को और मजबूत करते चलिए और वीकनेस पे आज के दिन काम करिए।
आज के दिन अगर आप गैप आइडेंटिफिकेशन कर पाएंगे तो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण आप डिसीजन ले पाएंगे जो आर्थिक स्थिरता भी बनाने में आपके लिए साकार हो सकता है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।